Hello everyone, my name is Smeet and you are watching technical government job all over India YouTube channel आज के वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा important रहने वाली है because आज हम बात करने वाली है latest IOE vacances के बारे में जिसमें document verification की job भी आ चुकी है वो भी आपकी permanent job रहने वाली है वो भी आपकी पर्मनेंट जोब रहने वाली है जैसे किया eligibility रहने वाली है सबसे important बार apply कैसे करना है क्योंकि यह आपकी urgent hiring होने वाली है ध्यान से समझ लेना है apply कैसे करना है उसके लिए proper screen share करके मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे की vacances के लिए किस तरीके से आपको apply करना होगा सबसे अच्छी बात तो यह कि इसमें कोई application की fee आपको पे नहीं करनी है चाहिए आप reserved candidate है चाहिए unreserved candidate है male है female है और आपका इन vacances में exam भी नहीं होने वाला है डारेक्ट आपकी इसमें selection होने वाली है कैसे किस basis पे कौन कौन से इसके इलावा भी vacances आया हर चीज़ को detail में cover करने वाले है तो वीडियो को complete आपने जरूर देखना है अगर आप चैनल पर first time आये हैं इसी तरह से चाहते हैं हर एक update आप तक time पर पहुंच जाए तो जल्दी से चैनल को subscribe करके बाल आइकन को press करके all पर click करना पांकि हर एक update आप तक time पर पहुंच जाए बाकि इस update के इलावा और भी काफी सारे department है जिनकी vacances आउट की जा चुकी है तो आप अपने qualification अपनी city या फिर डिस्टे के accordingly हमारी official website www.clory.com पर विजिट करके information लेकर apply कर सकते हैं लिंक website का description में आपको दे दिया गया है आप देख भी पा रहे हैं अगर आप इसको google पर टाइप करेंगे ना तब भी आपको first number पर हमारी official site मिल जाएगी चले ज्याधा टाइम अले बात करें कि latest job update के वारे में किस तरीके से apply करना है क्या क eligibility रहने वाली है तो सबसे पहले वीडियो को प्यारा सा लाइक जरू कर देना आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए ने अपडेट लेकर आने का इसके रावा मैंने आपके लिए एक new channel भी create कर दिया कुछ update हम यहां पर discuss किया करेंगे और कुछ update हम वहां पर discuss कि क्या करेंगे खास दोर पर बहुत सारी केंड़ेट की कमेंट्स लेकर मिलते हैं अगर हम work from home job की बात करें हमारी सेलेक्शन नहीं हो रही है यह हम किस तरीके से इंटर्वी के लिए पर प्रपेर हो सकते हैं तो उससे एलेटेड वीडियो आपको चैनल पर जरूर तेखने को म सब्सक्राइब करेंगे तरह से बिल्कुल फ्रेश जॉब अपडेट है आज रहा है एक घंटा पहले जी जॉब अपडेट है तो सबसे पहले आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ एन्यों फ्रेश यहां पर अप्लाई कर सकते हैं यहां पर एक्स्पीरियंस जाते हैं वह भी विए को सबसे हैं सबसे पहले को बाएं जाख करेंगी उसके प्रोपर स्क्राइब करके बतांगे कैसे नाब करना है उसके बाद सेकंड जॉब अपडेट हम डिसकस करेंगे वह भी बहुत बढ़िया जॉब अपडेट है तो इसमें जो पहली जॉब आई हुई है ना वह एसोसेट प्री डिसीजनिंग के वाइसी के लिए है नामसी समझ में आ रहा है तो इसमें आपका डॉकमेंटेशन से रिल मैंला क्या उसमें कोई कमी तोनी है यह कुछ गलत ौनी यह कुछ कोई जी बुलर तो नहीं है फिर आपको इसे बात करके उसे डॉकमेंट को अरेंज करता होगा अगर उसमें कोई कमी है बस ही आपका व्क रहने वाला हैίας ना SIMPLE अप्ले तो एपलाई है आपको इनवेकेंसि जाएंग लास्ट में आपको देखने को मिल जाएंगे लास्ट में अबको देखने को मिल जाती हैं। और सबसे अच्छी बात यहां पर पता है कि या कोई है नहीं हर कोई आप में इसे अपलाई कर सकते हैं। आप एक से ज्यादा पोस्त के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं तो यह मुझे बेस्ट चीज लगी इसलिए मैं सबसे पहले आपके लिए अप्डेट ही लेकर आई हुग अब यहां पर देखिए apply के लिए आपको यहां option मिल रही है blue में highlight है apply ना होगी आपको क्या करना है इस पर click करना है click करेंगे तो यहां पर देखिए उन्होंने mention किया है you don't need to have an account बतलब आपको इसको apply करने के लिए किसी account को create करने के need नहीं है अब यहां पर देखिए आपको क्या करना है email id अपने यहां पर mention करने होगी यह mandatory field है इसके इलावा आप इसके बिना आप continue नहीं कर सकते email id को mention करके I agree with terms and conditions पर आपको गया करना है उसके बार आपको next पर click कर देना है अब क्या करना है आपको application form को fill करना होगा आपका name mention करना है contact number alternate contact number qualification आपकी क्या है कब आपने पास आउट की है कहां से पास आउट की है and other required information आपको fill करनी है इसके इलावा वहां पर option आपको देखने को मिलेंगी अब fresh air experience नहीं अगर कोई experience नहीं को select कर लेना है कितने time का experience है और अगर कहीं पर working है तो आपको सब्सक्राइब करना होगा कितने time का आपने दिया हुआ है बस submit कर देना last में इसी तरीके से apply करेंगे ना कोई problem आपको इसमें नहीं आने वाली है जो जो step मैंने आपको बताए है ना इनी step को follow करते हुए आपको apply करना है तो कोई problem आपको नहीं आने वाली है अगर हम पहली वाली job के लिए eligibility की बात करें तो यहां पर clearly mention किया है जिरो से 1 year का experience required है जिरो means as of pressure आप apply कर सकते हैं अगर कोई ऐसे eligibility की बात करें इसमें एनी graduate apply कर सकते हैं इसमें दो टाइप की विकैंस अगर लोकेशन वाइजर एक पोस के लिए बीकॉम बीबी ए एंबी वाली apply कर सकते हैं salary इसमें आपकी up to 25,000 हो सकती है ठीक है यह तो है पहली job की eligibility अब बात करते हैं second कौन सी profile है उसके लिए कैसे आपको apply कर लेना है इस जौब के लिए एक और eligibility है जो कि इन्होंने mention किया है एसो सेट के लिए आपको salary hike दी जा रही है इसके इदावा इन्होंने यहां मैंशन किया कि आपको के वाइसी का one year का experience है किसी भी डिपार्टमेंट का हो तो आप इस वाली profile के लिए apply कर सकता है जो पहली वाली job है उस कर सकते हैं अगर आप सारी eligibility criteria को fulfill करते हैं अब यह तो होगी apply के बात अब बात आते इसमें कैसे आपनी selection होने वाली है selection के अगर हम बात करें यहां पर describe तो नहीं किया है बट जिस तरीके से notification रिलीस किया गया है इसमें आपकी walk-in interview तो definitely हो सकती है उसके basis पे आपकी selection होने वाले क्योंकि exam है नहीं अब directly hiring सब्सक्राइब करें तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि हर एक notification आप तक टाइम पर